नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त MKS Mahi Saini. दोस्तों जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि हम बात कर रहे हैं Rajasthan Ayush Counselling 2020 की अपडेटों के बारे में। तो पहला क्वेश्चन था कि अब तक क्या प्रोसेस हुआ और आगे क्या होगा। तो पहले अब तक क्या हुआ वो बात कर लेते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि आपने तेरह से लेके बीस तक रजिस्ट्रेशन करा दिया, क्लियर। तो रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। फिर हुआ था अपना ऑल इंडिया कोटा पंद्रह परसेंट की काउंसलिंग, तो उसका देखो यहाँ पे प्रोविजनल सीट एलोकेशन मतलब राउंड टू का रिजल्ट आ चुका था। ये नोटिफिकेशन की जो मेन साइट है उस पर छः हम। जो tentative list of Ayush college of Rajasthan participating admission counselling 2020 state and NRI quota, इसका मैं वीडियो बना चुका था कि भाई कौन कौन सी कॉलेजों को मान्यता मिली है, कौन कौन सी कॉलेजों को मान्यता नहीं मिली। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहें तो देख लेना। ओके, ये था कि vacant seat for all India quota state and private institute for round two, उसकी भी मैं वीडियो नहीं बनाई थी, लेकिन कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन थी इसलिए वीडियो नहीं बनाई। और provisional seat allocation first round का भी आ चुका था। तो मतलब ऑल इंडिया कोटे का पंद्रह परसेंट का जो पूरा सिस्टम था वो हो चुका है। अब स्टार्ट होने वाला है स्टेट कोटा। तो अब ये तो हुई कि अब तक ये हुआ, रजिस्ट्रेशन हो गया, ऑल इंडिया कोटा का पंद्रह परसेंट हो गया। अब है आगे क्या होगा, तो आगे जानने के लिए अपन को होना चाहिए शेड्यूल याद। तो आपको पता है कि शेड्यूल में तेरह तारीख को प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आने वाली है। तो अपन शेड्यूल पे चलते हैं बिना किसी देरी के। जैसा कि देखो अपन शेड्यूल पे आ चुके हैं। आपने रजिस्ट्रेशन करा लिया था फोर्टीन से ट्वेंटी तक। फिर है पब्लिशिंग, जो फिजिकल हैंडीकैप थे या फिर सेन, सेना में अधिकारी थे, उन्होंने का वेरिफिकेशन हो गया था सात तारीख तक, वो लिस्ट भी आ गई थी और बच्चों ने करवा लिया। तो आज तारीख है दस। तो आगे क्या होगा, अब तक की तो अपन ने बात कर ही ली थी। अब आगे होगा कि publishing of provisional merit list first round की तेरह तारीख को, कि भाई किन किन बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कराया है, किस हिसाब से रैंक है, वो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आएगी। ये अलॉटमेंट लिस्ट नहीं है, ये प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है। तो तेरह तारीख को मतलब कौन कौन बच्चों ने एडमिशन कराया है, रजिस्ट्रेशन कराया है, उनकी लिस्ट आ जाएगी। कौन एलिजिबल है, कौन नहीं है, कौन किसके लिए एलिजिबल है, कौन नहीं है, वो सारी लिस्ट आ जाएगी। अब था दो पॉइंट हो गए थे कि अब तक क्या हुआ और अब आगे क्या होगा, मैंने बता दिया। और फिर मैंने तीसरा पॉइंट डाला था कि एक गलती और सीट मिस। गलती कहाँ पे करेंगे बच्चे, आप अब सुन लो ध्यान से। तो यहाँ पे गलती करेंगे कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म हो ही गए थे, यहाँ पे choice filling and locking, deposit the counselling fees and choice filling Multiple times he allowed till last date. आप ना चॉइस फिलिंग एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, दस बार तक कर सकते हो, मतलब करेक्शन करते रहते हो, कभी कौन से कॉलेज को ऊपर, कभी कौन से कॉलेज को, लास्ट डेट। लेकिन कन्फ्यूजन यहाँ पे रहेगा कि जो फोर्टीन जनवरी है, फिफ्टीन जनवरी और सिक्सटीन जनवरी, तीन दिन तक ये आपको टाइम मिलेगा। लेकिन गलती क्या करेंगे बच्चे कि जो पेमेंट फैसिलिटी है ना ओनली पंद्रह तारीख तक ही है। तो सिंपल सी बात है, या तो आप फोर्टीन जनवरी या पंद्रह जनवरी इन दोनों को ही पेमेंट करा सकते हो। सोलह को तो आप चॉइस फिलिंग कर सकते हो, मतलब उसमें एडिट कर सकते हो। तो बहुत से बच्चे क्या करेंगे, क्या हमने तो सोलह का सोचा था पेमेंट का, हमारे पास पैसों का बंदोबस्त नहीं था, इस वजह से हमारे को रह गया। तो इसमें लिखा है देखो सात पी एम पंद्रह तारीख के सात बजे तक ही पेमेंट होगा। जो बच्चा पेमेंट करेगा उसकी चॉइस फिलिंग होगी। तो गलती मत करना, पैसों का बंदोबस्त रखना। पच्चीस हज़ार रुपये की चॉइस फिलिंग है, ठीक है। कितने हैं तो काउंसलिंग फीस ऑफ पच्चीस हज़ार रुपये must be deposit before the choice filling for B A M S, B A S M, B S, B M, मतलब चारों के लिए, आयुर्वेदा, होम्योपैथी, यूनानी एंड BNys के लिए। तो समझ रहे हो ना बात कितनी इंपॉर्टेंट है। ओनली टू डे फॉर पेमेंट और थ्री डे चॉइस फिलिंग। तो बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होंगे टू डे और थ्री डे में, एक दिन के अंतर में तो कम से कम सौ बच्चे बाहर हो जाएंगे, और ये गलती मत करना आप, मैं बता रहा हूँ। उसके बाद में जो अलॉटमेंट लिस्ट है वो आ जाएगा उन्नीस तारीख को, फिर रिपोर्टिंग है इक्कीस से लेके तेईस तक, चार दिन का रिपोर्टिंग का टाइम है, ठीक है। तो सिंपल सी बात ये है, आप ये गलती मत करना कि मैं बाद में करवा दूंगा, तो क्योंकि बच्चे मकर संक्रांति है फोर्टीन जनवरी की, तो बच्चे उसमें बिजी रहेंगे, तो सोच रहे एक दिन छुट्टी मना लेते हैं, फिर पंद्रह का संडे रहेगा, तो बच्चे कन्वे तो कोशिश करना कि फोर्टीन जनवरी को यहाँ पेमेंट कर दो, और आपका पेमेंट नहीं होता तो हेल्प सेंटर में बात करना, क्योंकि टू डे का ही टाइम है। तो बी अवेयर, सावधानी रखो, अलार्म सेट करो, कुछ भी करो, लेकिन आपको सावधानी बरतनी है। इन दो डे में ही आपका काम हो, क्योंकि जिन बच्चों ने पेमेंट कर दिया, चॉइस फिलिंग सही से कर दी, उनका नंबर आ जाएगा, नहीं तो फिर फर्स्ट राउंड में जो सीट मिस हो गई तो मिस हो ही जाएगी। आपको पता है राजस्थान की कट ऑफ कितनी हाई जाती है। तो मेरा इस वीडियो बनाने का मकसद यही था कि आपको अवेयर करना, आपको सावधान करना कि तैयार हो जाइए। आज दस तारीख हो चुकी है, ग्यारह बारह तेरह पैसों का बंदोबस्त कर लो, अकाउंट में पच्चीस हज़ार रुपये होने चाहिए आपके। आप मान लो कि शनिवार को जाओगे पच्चीस हज़ार रुपये लेके, बैंक वैसे ही बंद रहेगा शनिवार के दिन, तो ट्रांजेक्शन अभी कर लेना, आपके पास टाइम है, आपके पास मौका है। आई होप आपको वीडियो बनाने का मकसद समझ में आएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, अपने दोस्तों अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।